नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
निवेशकों को रिझाने के लिए झारखंड सरकार की तैयारी, रांची के चान्हो में विकसित हो रहा फार्मा पार्क। जी हां, झारखंड सरकार ने सोमवार को कहा कि वह रांची के पास चान्हो में एक समर्पित फार्मा पार्क स्थापित कर इस क्षेत्र में निवेश आकर्षित करने का प्रयास कर रही है। राज्य सरकार द्वारा जारी एक बयान में कहा गया कि उद्योग विभाग रांची के चान्हो ब्लॉक में एक फार्मा पार्क और एक खाद्य प्रसंस्करण पार्क विकसित कर रहा है। बयान में कहा गया कि विभाग ने फार्मा पार्क के निर्माण के लिए 35 एकड़ का एक खुला क्षेत्र आरक्षित किया है। योजना के अनुसार सरकार ने सूक्ष्म, लघु, मध्यम और बड़े फार्मा उद्योगों को आवंटन के लिए 55 भूखंड आरक्षित किए हैं। बयान के मुताबिक फार्मा पार्क में आवश्यक बुनियादी ढांचे की समुचित व्यवस्था होगी। इसमें एक प्रशासनिक भवन, एक कैंटीन, एक सुविधा केंद्र, जल निकासी व्यवस्था, पुल और स्ट्रीट लाइट शामिल है। विभाग देश भर से निवेशकों को आकर्षित करने के लिए नई फार्मा नीति मसौदे पर काम कर रही है। रूपा तिर्की मौत मामले में सीबीआई ने रूपा के रिश्तेदार सुमन सलखो से की ढाई घंटे पूछताछ। जी हां, साहिबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत की जांच में जुटी सीबीआई की टीम पांचवें दिन एक अहम गवाह सुमन सलखो से ढाई घंटे तक पूछताछ की। हालांकि टीम ने सुमन सलखो से क्या पूछताछ की इसका खुलासा अभी नहीं हो सका है। बताया जाता है कि सोमवार की दोपहर करीब 3:45 बजे सीबीआई की टीम स्कॉर्पियो से गंगा विहार पार्क के नज़दीक टाइप सी सरकारी क्वार्टर में रहने वाली सुमन सलखो के घर पहुंची, जहां एक महिला पुलिस पदाधिकारी की मौजूदगी में टीम ने सुमन से कई बिंदुओं पर पूछताछ की। दरअसल सुमन सलखो दिवंगत रूपा तिर्की की साहिबगंज में एकमात्र ऐसा रिश्तेदार है जिनके पास उनका हमेशा आना जाना लगा रहता था। यही नहीं, पुलिस मामले में जिन छप्पन लोगों को गवाह बनाया गया है उनमें सुमन सलखो एक महत्वपूर्ण गवाह भी है। पुलिस सूत्रों के अनुसार रूपा तिर्की की मौत की खबर सुनकर पहुंची पुलिस ने सुमन सलखो की मौजूदगी में ही कमरे के दरवाजे का लॉक खुलवाया था। जेपीएससी उम्र सीमा के निर्धारण के मामले में झारखंड सरकार को नोटिस, सुप्रीम कोर्ट में 21 सितंबर को अगली सुनवाई। जी हां, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की सातवीं सिविल परीक्षा से पहले झारखंड सरकार को शीर्ष कोर्ट ने नोटिस जारी किया है। सोमवार को उम्र सीमा के निर्धारण के मामले पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। न्यायाधीश एम आर शाह और न्यायाधीश ए एस बोपन्ना की पीठ ने सरकार से पूछा कि जब पाँच साल बाद परीक्षा हो रही है तो क्या वह अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में एक बार छूट दी जा सकती है। इसके लिए कोर्ट 21 सितंबर तक की मोहलत दी है। उसी दिन इसकी अगली सुनवाई भी होनी है।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का निर्देश, एमएसएमई क्षेत्र के मुद्दों की समीक्षा कर सुधार करे उद्योग विभाग। जी हां, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के विकास को लेकर घरेलू और बाहरी दोनों प्रकार के निवेशकों की जरूरत पर फोकस करते हुए उद्योग विभाग को एमएसएमई क्षेत्र के मुद्दों की समीक्षा कर सुधार करने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्थानीय स्टेक होल्डर्स की कठिनाइयों के समाधान के लिए उद्योग विभाग को सुधारात्मक कार्रवाई का निर्देश दिया है। कहा कि उनकी सरकार एमएसएमई और छोटी इकाइयों के मुद्दों को हल करने के लिए प्रतिबद्ध है। झारखंड में शैक्षणिक संस्थानों के आसपास तंबाकू उत्पादों की बिक्री पर बैन, सरकार ने जारी किया निर्देश। जी हां, झारखंड के सरकारी स्कूलों और शैक्षणिक संस्थानों के पास तंबाकू उत्पादों की बिक्री पर बैन लगा दिया गया है। झारखंड सरकार के नए आदेश के मुताबिक राज्य के सभी सरकारी स्कूलों और कॉलेजों के 100 मीटर के दायरे में किसी भी प्रकार की सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू या इससे संबंधित सामान की बिक्री नहीं होगी। अब शिक्षा में भी तुष्टिकरण की नीति अपना रही है हेमंत सरकार, बीजेपी अध्यक्ष। जी हां, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रसाद ने कहा कि सरकारी स्कूलों को लेकर वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव का बयान राज्य की शिक्षा व्यवस्था एवं शिक्षकों का अपमान है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार को शिक्षा व्यवस्था सुधारने की जिम्मेवारी है, परंतु यह सरकार अपनी जिम्मेवारियों से भागना चाहती है। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि राज्य के प्राइवेट स्कूल आम आदमी, गरीब मजदूर और किसानों के बच्चों के लिए सुलभ नहीं है। राज्य की अधिकांश आबादी गाँव में निवास करती है और ग्रामीण तथा जंगली इलाकों में सरकारी विद्यालय ही शिक्षा के साधन है, लेकिन राज्य सरकार के मंत्री गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहे हैं। बाबूलाल मरांडी का झामुमो कांग्रेस पर प्रहार, कहा खरीदार व विक्रेता मिलकर लूट रहे हैं झारखंड। जी हां, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को जमशेदपुर प्रवास के दौरान झामुमो कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि दोनों दल खरीदार और विक्रेता हैं, दोनों मिलकर झारखंड को लूट रहे हैं, यहाँ की संपदा की लूट हो रही है। हेमंत सोरेन जनता की चिंता छोड़कर अपनी तिजोरी भर रहे हैं। झारखंड में सरकार नाम की चीज ही नहीं है, जनता त्राहिमाम कर रही है और सरकार दुर्भावना से ग्रस्त होकर काम कर रही है। यह बातें उन्होंने भाजपा की अनुसूचित जनजाति मोर्चा के जनजातीय सम्मेलन में कही। नमाज कक्ष रद्द करने की विहिप ने की मांग। जी हां, झारखंड सरकार द्वारा विधानसभा परिसर में मुस्लिमों के नमाज के लिए आवंटित कक्ष को निरस्त करने के लिए सरैयाघाट की विश्व हिंदू परिषद की इकाई ने सोमवार को राज्यपाल के नाम प्रखंड विकास पदाधिकारी को एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें जिक्र किया गया है कि यह विधानसभा की गरिमा के खिलाफ है, नमाज के लिए आवंटित कक्ष को निरस्त किया जाए। ज्ञापन सौंपने वालों में भृगुनाथ यादव, श्याम सुंदर भगत, कुंदन कुमार परैया, संदीप कुमार, सरोज कुमार, बंदे शर्मा, वीरेंद्र कुमार, संतोष शाह, विकास कुमार, अशोक ठाकुर, अनुज कुमार यादव आदि शामिल थे।
सदर अस्पताल मुख्यमंत्री दाल भात केंद्र का हुआ उद्घाटन। जी हां, सदर अस्पताल में मुख्यमंत्री दाल भात केंद्र का नए सिरे से उद्घाटन कर दिया गया है। बता दें कि मेन गेट के सामने चल रहे मुख्यमंत्री दाल भात केंद्र को रोड निर्माण के कारण हटा दिया गया था। इसके बाद डॉक्टर्स हॉस्टल के सामने एक रूम और किचन बना दिया गया है। उद्घाटन रांची के विधायक सीपी सिंह ने किया। मुख्यमंत्री दाल भात केंद्र की संचालिका सुरती देवी ने बताया कि इसका संचालन पिछले 10 साल से किया जा रहा है, जिसमें दूर दराज से आने वाले ग्रामीण खाना खाते हैं। इस बार जीएसटी काउंसिल की बैठक में शामिल होंगे कृषि मंत्री बादल। जी हां, वित्त मंत्री डॉक्टर रमेश उरांव ने बताया कि 17 सितंबर को लखनऊ में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की ओर से सभी राज्यों के प्रतिनिधियों की बैठक बुलाई गई है। इस बैठक में वे इस बार निजी कारणों से शामिल नहीं हो, हो पाएंगे और उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से आग्रह किया था कि कृषि मंत्री बादल को बैठक में शामिल होने दिया जाए। मुख्यमंत्री ने इस पर सहमति प्रदान कर दी है और जीएसटी काउंसिल की बैठक में इस बार झारखंड का प्रतिनिधित्व कृषि मंत्री बादल करेंगे। मानव तस्करी रोकने को झारखंड के सभी जिलों में खुलेंगी एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट। जहां झारखंड से सबसे अधिक बच्चियों, युवतियों, महिलाओं और नाबालिगों की मानव तस्करी होती रही है। इस पर पूरी तरह से रोक लगाने, मानव तस्करों को दबोचने की प्रक्रिया तेज करने और तस्करी की शिकार पीड़िताओं को सकुशल वापसी को केंद्र में रखकर राज्य में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट थाना की स्थापना हुई थी। अब इसे और सक्रिय करने और इसका दायरा बढ़ाने की तैयारी है। इसके मद्देनजर सभी जिलों में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट थाना खोलने की तैयारी है। केंद्र फिर काटेगा झारखंड सरकार के खाते से डीवीसी बकाया का 1100 करोड़, वित्त मंत्री का कटौती नहीं करने का आग्रह। जी हां, झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने केंद्र सरकार से आग्रह किया है कि डीवीसी के बकाया के रूप में आरबीआई के माध्यम से राज्य सरकार के खाते से एकमुश्त राशि की कटौती ना करे। जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार 1100 करोड़ रुपए की कटौती फिर कर सकता है। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने सोमवार को बातचीत में कहा कि कोरोना संक्रमण के कारण झारखंड में राजस्व संग्रहण का काम कम हो गया है, जबकि केंद्र सरकार के पास राजस्व संग्रहण के कई साधन हैं। तीन लाख में लगाइए तीस लाख का उद्योग, दस लाख सब्सिडी देगी सरकार। जी हां, आत्मनिर्भर भारत के तहत झारखंड के जिलों में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट अभियान को गति देने की कवायद शुरू कर दी गई है। फूड प्रोसेसिंग इकाइयों के निर्माण को लेकर भारत सरकार से प्राप्त दिशा निर्देशों के तहत कार्रवाई की जाएगी और स्वयं सहायता समूहों को नियमानुसार मदद की मुहैया भी कराई जाएगी। तीस लाख रुपए तक की कंपनी खोलने के लिए महज तीन लाख रुपए लगेंगे, चाहे वो मशीन की खरीद हो, कच्चे माल की या फिर अन्य रनिंग कॉस्ट, सरकार हर मदद को तैयार है। बड़ी बात यह है कि कंपनी के सफल सफल संचालन पर दस लाख रुपए सब्सिडी देने का भी प्रावधान किया गया है। राज्य कैबिनेट से पिछली बैठक में इस प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी गई थी। उद्योग निदेशक जितेंद्र कुमार ने कहा कि विभाग इस योजना को गंभीरता से धरातल पर उतारने की तैयारियों में जुटा है।
झारखंड के तीन बच्चों को मिला इंस्पायर अवार्ड। जी हां, झारखंड के तीन बच्चों को इंस्पायर अवार्ड मिला है। राजकीय बुनियादी उत्क्रमित उच्च विद्यालय सेन्हा की छात्रा कविता कुमारी, एसएस उच्च विद्यालय कोलेबिरा की अनुष्का कश्यप और उत्क्रमित उच्च विद्यालय गारू के आर्यन कुमार को यह पुरस्कार मिला है। कविता कुमारी ने जो प्रोजेक्ट बनाया था वह दिव्यांग व्यक्तियों की सहायता के लिए राम झूला के निर्माण से संबंधित था, जबकि अनुष्का ने स्लाइडिंग एडजस्टेबल बेंच डेस्क से संबंधित प्रोजेक्ट तैयार किया था, जबकि आर्यन कुमार ने ग्रीष्मकालीन कूलिंग जैकेट से संबंधित प्रोजेक्ट प्रस्तुत किया था। बता दें कि यह इंस्पायर अवार्ड 2019-20 सत्र के लिए छात्रों को दिया गया है। राष्ट्रीय स्तर पर 1000 नवाचारी प्रोजेक्ट में से 60 का चयन राष्ट्रीय स्तर पर किया गया।